नमस्कार दोस्तों क्लास एट माहराश्टेट बोर्ड मैथेमेटिक्स चप्ट नमबर एट कॉडरिल लाटरल कंस्ट्रक्शन एंड टाइप्स प्रैक्टिस एट पॉइंट बन उसमें कॉश्चन नमबर फोर कॉश्चन नमबर तरी तक कॉश्चन हो चुके हैं इसके पहले के वीडियो में तो आप सभी को अनुरद है कि चैनल को सब्स्राइब करें लाइक शेर करें और बेल आउकन प्रेस करें जिससे कि आपको आने वाले वीडियो के नोटिपिकेशन मिल जाएं कॉश्चन नमबर फोर दिखें कंस्ट्रक्शन का है कंस्ट्रक्ट कोडरलाटरल यल्यम यन ओ such that length of ylm is equal to length of yl is equal to 6 तो yl o और ylm इन दोनों line segment मतलब जो sides हैं कोडरलाटरल की उन दोनों की जो side length है वो 6 cm है length of yl o is equal to length of ylm is equal to length जो है वो 4.5 cm और length of OM is equal to 7.5 तो हम यहाँ पे एक ट्रफ डियाग्राम डॉक करेंगे जिसे के हमें पता चल जाए कि कौन सा measurement किस साइड का क्या है यल यम और यलो दोनों भी 6 cm है तो यल यम तो एक पॉइंट अगर यल यहाँ पे ले और यम यहाँ पे ले तो यल यम और यम यम यल यम अब नेम लिखना है इनका यल यम यन ओ यल यम यन ओ इसी ओर्डर से लिखना है तो ये लिए लिए के लिए देखिए 6 cm तो यहाँ पे लिखना है 6 cm यम यन की देखिए यम यन यन यम 4.5 तो यहां पर लिखना है 4.5 cm फिर यन ओ है के दिखिए यन ओ यन ओ है ओ यन ओ यन भी 4.5 cm है और लेंट अफ ओ यम इस इकोल टो 7.5 लेंट अफ ओ यम मतलब ओ और यम को जोईन करो तो एक डाइगोनल यहां पर हमें दिया गया है 7.5 cm का तो इस कंस्ट्रक्शन में 1, 2, 3 और एक साइड ओ यल ओ दिखिया है क्या यहां पर यल ओ 6 cm तो यहां पर यल ओ 6 cm तो यहां पर 1, 2, 3, 4, 4 साइड और एक डाइगोनल हमें दिया गया है तो सबसे पहले हम यहां पर बेस यल यम 6 cm डॉक करेंगे तो 6 cm यहां से 0 तक, मतलब 0 से 6 cm तक हमें line segment डॉक करनी है यल और यम पॉइंट हमें लिखना है अब यम पॉइंट से देखिये अमने यहां पर पहले यल यम डॉक करना है फिर यहां से यल से ओ तक का distance 6 cm है यम से ओ का distance 7.5 cm है तो O. अमें मिल सकता है L से और यम से distance लेकर. तो हमें 6 cm यल से लिखना है लिना है फिर O. पाइट मिलें के बाद देखें यन पाइट जो मिलेगा वो O से यन तक का distance 4.5 और यम से यन तक का distance 4.5 तो EM से भी 1 Ark लगानी है और O से भी 1 Arlk लगानी है 4.5 cm लगानी है तो हमें फिर उसके बाद 1. kra 11. nah 15 16 क्रपी एक Subscribe करनी है दिस्टन्स देखिए थोड़ा चेंज हो थोड़ा डिस्टन्स जो है वह अभी हमें यहांपे इसको बिना हिलाए हुए एक 6 cm पर आर्क हमें ड्रॉँ करने है 6 cm डिस्टन्स लेकर अब यम पॉइंट से 7,5 cm तो हमें 7,5 cm डिस्टन्स यहांपे लेना है और हमें यम पॉइंट से अर्क ड्रॉ करनी है तो यहाँ पे जो पॉइंट हमें बिलने वाला है वो है ओ पॉइंट तो हमें यहाँ पे ओ पॉइंट इसको नेम लिखेंगे और ओ पॉइंट से यल को हमें एक लाइन सीगमें ड्रॉ करेंगे ओ यल हमें यहाँ पे साइड मिल जाएगी अब देखिए ओ पॉइंट से और यम पॉइंट से यन पॉइंट 4.5 और 4.5 सेंटिमेटर की दूरी पे है तो हमें 4.5 सेंटिमेटर कमपस में डिस्टंस लेना है यह हमने ले लिया है 4.5 सेंटिमेटर अब देखिए यम पॉइंट से भी और यन पॉइंट, ओ पॉइंट से भी उतना ही डिस्टंस है 4.5 तो हमें यह डिस्टंस जो है हमने एक बार ले लिया कमपस में तो उड़ चेंज करने की जुरद नहीं है, ओ पॉइंट से भी यन पॉइंट और ओ ये दो पॉइंट हमें जोइन करने हैं तो यहाँ पे हमें मिलेगा quadrilateral यल यम यन ओ अब जो measurement है वो हमें यहाँ पे लिखने है 6 cm यहाँ पे यम यन 4.5 cm यह भी 4.5 cm 6 cm और यह भी 6 cm हमने यहाँ पे diagonal ड्रो करी है उसका भी measurement हमें 7.5 cm यहाँ पे लिखना है तो यह होगा है 7.5 cm नेक्स्ट कॉश्चन है जो कि टेक्स्ट वूप में नहीं दिया गया है लेकिन इस टाइब का मतलब 3 sides और 2 included angles अगर दिये गया हो तो यह एक example लेना जरूरी है तो in quadrilateral ABCD length of AB 5 cm length of BC4 length of AD 3 cm measurement of angle A 60 degree और measurement of angle B 70 degree तो हमें यहाँ पे पहले rough diagram draw करनी है quarter lateral ABCD हम यहाँ पे draw करेंगे अब देखें A जो point लिखना है दो angle हमें मलूम है angle A और angle B तो angle A यहाँ पे लिखना है B और AB जो segment है वो भी हमें बता है 5 cm तो ABC और यहाँ पे लिखना है point D AB की length 5 cm BC की length 4 cm length of AD 3 cm measurement of angle A 60 degree और measurement of angle B 70 degree तो हमने rough diagram जो है वो draw कर ली है अब हमें जो है वो construction करना है तो यहाँ पे एक series मतलब order हमें decide करना है कि सबसे पहले क्या draw करना है और फिर उसके बाद क्या-क्या draw करना है तो सबसे पहले हमे line segment AB 5 cm की draw करनी है पिर D point ऐसे ही नहीं मिलेगा और C भी नहीं मिलेगा तो कैसे मिलेगा डारेकल ले नहीं मिलेगा 3 cm हम distance भी नहीं लेना है पहले हमें angle draw करना है तो angle जो है वो A point पे 60 degree का और B point पे 70 degree का angle draw करना है फिर B point से 4 cm और A point से 3 cm पे हमें arc draw करनी है तो सबसे पहले हम AB line segment 5 cm के draw करेंगे तो 5 cm 0 से लेकर देखिए 5 तक मतलब यहां पे हमें और यहां पे 2 point हमें लेने हैं A point और B point तो A point पे हमें 60 degree का angle और B point पे 70 degree का तो 60 degree के लिए देखिए पोटक्टर जाए वो हमें match करना है नीचे की side से और एक जो angle की side है वो right hand side में है इस angle की side right hand side में है तो right hand side का जो 0 है वहां से हमें 60 degree count करना है तो 0 से लेकर यहां 60 degree तो यह A point और यहां का point यह दोनों match करिए और एक straight line जो है वो draw करिए line segment अब यहां पे 70 degree का angle B point पे हमें 70 degree का जो है वो angle हमें draw करना है तो यहां पे देखे 70 degree कहां से draw करना है तो यह एक angle हम जो है थोड़ा हम increase करेंगे करें जिससे की करेंगे सुपोज यह angle हम लेंगे 110 degree एंगल B जो है वो हम change करने जा रहे हैं मतलब यह question मैंने खुद से ही दिया है कि इसलिए मैं यहां पे थोड़ा change करा हूं 110 degree तो देखे 110 degree लेने के बाद अब B point पे निचे की जो side है इस angle की एक side हमें यहां पर left side में है तो left side का जो जुरू है वहां से हमें 110 degree काउंट करना है तो 100 यहां पर है 110 यहां पर होगा तो 110 पर हमें कि क्लाइन सिग्मेंट जो है वो ड्रॉ करने है 110 degree पर अब एपॉइंट से डी तक का 3 cm हमें डिस्टंस लेना है तो 3 cm से डिस्टंस हम कंपास में लेंगे तो यह 3 cm डिस्टंस लेकर ए पॉइंट से हमें एक आर्क ड्रॉ करने है जो इस एंगल को यहां पर इंट्रसेक्ट हो और 4 cm की एक हमें लाइन सिंग में ड्रॉ करने है यह वाप 4 cm तो हमें यहां पर बी पॉइंट से 4 cm तक एक आर्क जो है वो ड्रॉ करने है और इन दोनों को हमें अभी जाइन करना है एक मिन्ठा में यहां पर 3 cm 0 से 3 cm और 0 से 4 cm तो ठीक है अभी इन दोनों का में जाइन करना है तो ज्यादा डिस्टंस लग रहा था तो दिखिए इनको हमने जाइन कर लिया है तो अभी यहां पर जो पॉइंट होगा वो होगा D यहां पर जो वर्टेक्स होगा वो C अब AB का जो मेजरमेंट है वो हमें लिखना है 5 cm BC का लिखना है 4 cm AD का लिखना है 3 cm मेजरमेंट ऑफ एंगल ए 60 डिग्री और मेजर ऑफ एंगल बी 110 डिग्री तो यहां पर भी कोशन में हम लिखते हैं 110 डिग्री तो अब यह सही रहेगा तो ठीक है दन्यवाद दोस्तों आप सभी का वीडियो देखने के लिए और अगे के वीडियो में जो है वो हम टाइपस ओफ कॉड़ी लेटरल से लिंगे यह कंस्ट्रक्शन के सभी मतलब जो टाइपस हैं कॉड़ी लेटरल से जिससे हम कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं यहां अभी जो स्क्वेर दिया गया हो square के अगर एक ही line एक ही side के लिए था हमें पता हो तो हम square draw कर सकते हैं या फिर rectangle के लिए हमें क्या क्या मालूम होना जोरी है जिससे के हम rectangle draw करेंगे ये सभी part जो है वो आगे वाले वीडियो आगे आने वाले वीडियो में लेंगे और quadrilateral किसी जो types हैं और उनके properties types और properties में बहुत confusion होता है बहुत से बच्चों का तो वो part हम अच्छी तरह से आगे आने वाले वीडियो में लेंगे हैं